और हेलो दोस्तों, बात करेंगे बाजार के ऊपर Sanjiv Bhasin का क्या व्यू है, वो कैसे बाजार को प्रिडिक्ट कर रहे हैं और कौन से टॉप पिक्स है जहां पे बड़ा पैसा बन सकता है, उसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। जो कि फ्रेंड्स आप सबको पता होगा कि भसीन जी का व्यू बाजार के ऊपर बुलिश ही है। पिछले कुछ दिनों से देखा जाए तो बाजार कंसोलिडेशन कर रहा है, लेकिन दोपहर के बाद बढ़िया रिकवरी में पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से देखने को मिल रही है। कल भी दोपहर के बाद रिकवरी अच्छी आई थी और आज भी आप देखोगे तो ज़बरदस्त रिकवरी हमें दोपहर के बाद ही देखने को मिली है। और साथ में देखा जाए फ्रेंड्स तो भसीन जी का ऐसा मानना है कि इसी हफ्ते में न्यू हाई बाजार में देखने को मिल सकते हैं, जो कि bank Nifty all time high पे ट्रेड कर रहा है, लेकिन निफ्टी में आपको इसी हफ्ते में न्यू ऑल टाइम हाई देखने को मिल सकता है, ऐसा भसीन जी का मानना है। जो कि उसके पीछे उसने कुछ रीजंस भी शेयर किए हैं। उसका ऐसा मानना है जैसे कि इन्फ्लेशन डाटा की बात करें तो बहुत ही कम आया है, तो वहाँ पे कोई दिक्कत की बात है नहीं। साथ में क्रूड ऑयल देखें तो वहाँ पे भी हमें बहुत ही अच्छी गिरावट की सिचुएशन क्रूड ऑयल में देखने को मिली है। 97 वाला क्रूड 91 के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो ये भी कहीं ना कहीं पॉजिटिव संकेत ही है। और साथ में ग्लोबल मार्केट्स की बात करें तो वहाँ से भी हमें कहीं ना कहीं पॉजिटिव संकेत ही देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल देखें फ्रेंड्स तो कहीं ना कहीं पूरे दुनिया भर के बाजारों में पॉजिटिविटी का माहौल नजर आ रहा है। तो डेफिनेटली इंडिया के बाजार यहाँ पे आपको आउट परफॉर्म करते हुए नजर आ सकते हैं, ऐसा भसीन जी का मानना है। ये तो थी बाजार के ऊपर आए। अब देखते हैं कि कौन से टॉप पिक्स है जो Sanjiv Bhasin को पसंद आ रहे हैं। तो सबसे पहले उसका मानना है कि अशोक लेलैंड में खरीदारी करनी चाहिए, ये डेढ़ सौ रुपये के आसपास, उसके टारगेट यहाँ पे एक सौ बासठ रुपये के आसपास है। Stop loss one forty seven के स्टॉप लॉस के साथ आप अशोक लेलैंड में पोजीशन बना सकते हैं, ऐसा उसका मानना है। साथ में टाइटन्स के ऊपर भी उसकी खरीदारी की राय है, छब्बीस सौ साठ रुपये के आसपास पोजीशन बनाने की राय है। टारगेट यहाँ पे अट्ठाईस सौ के और स्टॉप लॉस छब्बीस सौ का। और जो तीसरा स्टॉप पिक्स है वो है I D F C first bank, सत्तावन रुपये के आसपास खरीदारी की राय दी है, सिक्सटी टू का टारगेट है और फिफ्टी फाइव का एस एल। तो ये तीन टॉप पिक्स थे जो Sanjiv Bhasin के रडार पे है, तो इन स्टॉक्स के ऊपर आपकी नजर होनी चाहिए। साथ में बाजार के ऊपर भी ऑल टाइम हाई के संकेत भसीन जी की ओर से मिल ही रहा है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।